अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जो है अंडे की बहुत ही यूनिक रेसिपी लेके आए हैं। अंडा तो आपने बहुत बार खाया होगा, रेस्टोरेंट वगैरह में भी हम खाते हैं, egg curry घर में भी बनाते हैं और घर में भी हम डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल से बनाते हैं, कभी बॉईल करके कभी फ्राई करके। तो आज जो मैं आपके साथ अंडे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ ये बहुत ही यूनिक और ज़बरदस्त बन के तैयार होता है, बहुत ही लाजवाब बनता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, तभी आपको पता लगेगी कि ये रेसिपी कितनी टेस्टी और लाजवाब है। तो बस करना क्या है, हमें अंडे को बॉईल कर लेना है। जितने आप अंडे आपको चाहिए उस हिसाब से आप बॉईल कर लीजिए और बॉईल करके हम एक अंडे को जो है चार पीसेस में कट कर लेंगे। तो इसे कट करके साइड में रखते हैं और चलिए यहाँ पे हमने गैस ऑन किया है, उसमें रखेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई जब गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल। तेल जब गर्म हो जाए तब हम इसमें ज़ीरा डालेंगे और ज़ीरा जब चटक जाए तब हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज, इसे बारीक काट लेंगे, इसे डालेंगे और प्याज को जो है हम फ्राई करेंगे। तो देखिए प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो गया है, पिंकिश कलर आ गया है। आ, मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए बस इतने स्टेज तक हमें इसे पकाना है। तो प्याज हल्की सी फ्राई हो गई है, तो अब हम इसमें डालते हैं एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के हम अदरक लहसुन को भी थोड़ा अच्छा सा भून लेते हैं दस से पंद्रह सेकंड के लिए। तो देखिए अदरक लहसुन का स्मेल अच्छी तरीके से निकल चुका है। चलिए अब हम इसमें डालते हैं आधा छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और आधा चम्मच हम डालेंगे इसमें तीखी लाल मिर्च। मसाले को भी चार से पाँच सेकंड के लिए भून लेंगे हम। उसके बाद में हम यहाँ पे डालते हैं टमाटर और काजू का पेस्ट। काजू बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास अवेलेबल है तो डाल लीजिए, वरना इसे स्किप कर सकते हैं। आप सिर्फ टमाटर जो है पीस के इसे भी डाल सकते हैं। सिर्फ टमाटर डालने से भी ये ग्रेवी का जो टेस्ट बहुत बेहतरीन आता है, लाजवाब। मेरे पास थे तो मैंने डाल लिए। अब हम नमक डालेंगे और दो हरी मिर्चों को मैंने इस तरीके से बीच में कट कर लिया है, इसे भी डाल दूँगी और अच्छे से एक बार हम नमक को मिक्स कर लेते हैं मसाले में। और अब हम इसे ढक के 10 मिनट के लिए मसाले को पका लेते हैं। 10 मिनट के बाद देखिए ऑयल सेपरेट हो चुका है, यानी कि मसाले हमारे अच्छे तरीके से पक चुके हैं, देख सकते हैं आप। तो एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। इसे भी डाल के मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास गरम मसाला पाउडर ना हो तो आप ज़ीरा पाउडर डाल लीजिए। अंडा करी में कोई कंपलसरी नहीं है कि गरम मसाला डालना ही चाहिए। चिकन मटन में जो है ज़रूरी है कि इसमें गरम मसाला हमें लगता ही लगता है। अंडे की सालन में आप बिना गरम मसाले के भी बना सकते हैं। तो देखिए गरम मसाले को भी मैंने थोड़ा सा भून लिया और अब हम इसमें डालते हैं पानी। तो जिस हिसाब से आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल लीजिए। और हम वेट करते हैं इसमें बॉईल आने का। तो देखिए इसमें बॉईल आ चुकी है अच्छे तरीके से। तो चलिए एक बार हम इसे मिक्स करते हैं और इसके बाद हम इधर पे डालेंगे हमारे ये बॉईल किए हुए अंडे जो हमने काट के रखे थे। इसे डाल लेंगे हम और एक बार हल्के हाथों से हम इसे मिक्स करेंगे। हल्के हाथों से मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा घाई नहीं मचानी है क्योंकि बहुत ज़्यादा आप घाई करेंगे तो जो इसकी जर्दी है वो सारी की सारी जो है ग्रेवी के अंदर पिघल जाएगी। तो बस हल्के हाथों से कीजिएगा। तो जो थोड़ी बहुत ग्रेवी के अंदर गया है जर्दी, वो पिघलने के बाद इसका टेक्सचर जो है बहुत अच्छा आता है ग्रेवी का। तो ये आप ज़रूर डालिएगा। उसके बाद में यहाँ पे देखिए मैंने लिया है चार टेबल स्पून क्रीम और इसे भी डाल लिया है, इसे मिक्स कर लिया है। क्रीम भी बिल्कुल ऑप्शनल है, काजू क्रीम दोनों ऑप्शनल है, आपके पास है तो डाल लीजिए, वरना इसके बिना भी ये ग्रेवी egg curry जो है बहुत ही डिलीशियस बनके तैयार होगी। तो अब इसे हम ढक के पाँच मिनट जो है पका लेते हैं और जो हमने क्रीम डाला है वो अच्छी तरीके से पक जाएगी पाँच मिनट में। पाँच मिनट के बाद देखिए यहाँ पे हमने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। अब ऊपर से डालेंगे हम थोड़े धनिए के पत्ते और ये हमारी egg curry जो है बिल्कुल तैयार है। तो चलिए इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं हम और आपको फाइनल लुक दिखाते हैं। देखिए कुछ कुछ आ, कुछ कुछ अंडे की जर्दी जो है वो ग्रेवी के अंदर मेल्ट हो गई है। इससे यकीन मानिए फ्रेंड्स, जो ग्रेवी का टेस्ट है ना बहुत लाजवाब आता है। तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है कि जर्दी जो है अंदर गिर गई है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है हमें। आ, तो देखिए ये हमारी डिलीशियस सी egg curry बनके तैयार हो गई है। रेसिपी अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा और मुझे सपोर्ट कीजिएगा ताकि आने वाली रेसिपीज़ जो है मैं आपके लिए बेहतर से बेहतर ला सकूँ। उम्मीद करूँगी आपको ये रेसिपी पसंद आई हो।